मैं दो यार पांचतों आटो लिवीना जुड़े हुआ हैं दो यार पांचतों जुड़े ऐसी जाद मन्नू ए नी सिवता भी एच भूंदा की यह हैंना किसे मित्तर ने जवरदस्ती करवाता प्रोग्राम हैंना कारता लेया पर उस्तों बदे इन्ना बदी अलगया ठहरा वा इतनी रुकी है ना जड़े टार्गट नू सोच लेया ओचीव होया है ना किरपा एहजी रही कारते कहां दें गुस्ता नहीं करना है ना मिन्नू गुस्ता इन्ना यादा आंदा पर किसे ने सखाया नी गुस्ता इन्न कंट्रोल कि मैं करना है ना बस इनना सहरे एक बंदा करना कि मैं इनरी ने किसे ने सखाया ना कि शेब दो नहीं कि वह पता नी की में हो रहे है मैंनू नहीं पता अग सिका बैठे दुकान दफ्तर्च बड़ा आदमी बनना है पहे कमाने बनना कि मैं बतानी बस सोची जान्दे सी यह लेकिन आट ओब लिविंग दो यार पांची तक प्रोग्राम करन तो बाद एचा एक दम चेंज आया जिंदगी चाहिए पहला वही तुट्टे हो यह स्कूटर उन्हें रुपेर करा करा चला यह जोडने नहीं दो या लेकिन हुन एह जी मतलों इनर्जी बनी रहें दिया अपने काम तो लावा काम भी उस्तोबदिया हो रहे ने और काम तो लावा इन्ना कुछ कर जीदा थानू आपनों नहीं समझ आन्दा है ना भी एक की में हो पांदा है यह इस तरह दा ही प्रोग्राम इक बीत रीकतों स् स्वेरे साथे पांचतों सब आठवेश तक जो लोग एनू रिष्टेट करना चांदे नहीं मैंता इनना नहीं किता एक वार जिरूर एनू रिष्टेट करो एन प्रोग्राम जिरूर करो दोक्टर दिनिश्कुमार कांचा मैं आर्ट उफ लिंग तो जिड़ा है तैस साल लगनाली गली नहीं है तो जिंदगी बदल गई लगनाली गल तो हुंदी कि मैं कोई मैसूस किता हो ए तो पूरा वनेटी डिग्री चेंग असी पहला छोटी-छोटी गलां पिछे आप रोंदे थी कि वह क्यों हो रहा है एक क्यों हो रहा है हुन उनानों असी परिशानिया जिंदगी चेंदे यासी होना परिशानिया नों एंज्वाय करते हैं कि अच्छा इस्तरा भी होंदा है समय इस्तरा भी बदलता है और ओदे नाल मैं टीचर भी हैं तो लोगा नों सिखानदा है कि किस तरह हर घड़ी हर पल जीवन नों एक सेलिब्रेशन पता नहीं किस गड़ी किस पल आखरी सांग हो जाए एक कोर्स करके सुदर्शन क्रिया करके सब तो पहला थे हैं भी माइंड बहुत जादा रिलाक्स हुंदा है ते जो तो अपना मन शांत हुंदा ना तो मिनों लगदा है लाइफ चकर कोई भी प्रॉब्लम आंदी है या क कोई भी कुछ भी ओंदानों अपा चंगी तरह अच्छी तरह टेकल कर सकता मतलब यूजली कि उन्दे कि आपने लाइफ देवी चिन्ने जादा रुज्ज उन्ना कि आपने आपनों टाइम ने दिन दे हैं ते एक कोर्स करके एक क्रिया करके मतलब एक दाज्ज एकि खुद की की बेली बट मिले हैं तो को पहला है हैल्थ से सट होगी बिलकुर अगे बचपन तो ही ना जुकाम दी प्रोड मेंनी सी मेरे हास्ते रुमाल फड़ा रेंदा हुदा सी गा मनु किसने गया दवाई लोग में दवाई लेन लागी ऑपरेट करा ऑपरेट करा लिया उस तो जो आट ओफ लिविंग जोएन किता ना मैं लाइफ चेंज होगी बिलकुल है हैस्थ ओके होगी माइंड रिलाक्स हो गया ते हुना जिंदी की दे बड़े बड़े फैसले भी हैं चुटकी ना ला लने है इनना कि मैंनी हुट होई है सान्नू आट ओफ लिविंग चान ना बहुत फर्क पेया बहुत सब तो बड़ी काला है के सानू ना सैन शक्ती आगी दुख सुख आंदेने पार असी होगी नू सैन कर लने है बहुत सोखे तरीके ना मतला साधी सारी लाइफ बदल गी है सब तो बड़ी काला सी लाइफ चे जानने है आप यसी कि में शानती मेरे लिए बहुत वदिया बनेफिशल रहा क्योंकि मेरे स्टडी बहुत इंग्रूब होगी है इस तो बड़ी कोशल है ते बाइ परफेशन में मैं अथेमेटिक्स टीचर है ते आर्ट ओफ लिविंग देनाल में नू बारां साल होगे जुड़े होगी है ते जड़ों दे आर्ट ओफ लिविंग देनाल जुड़े है बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है शुरू दे विच शायद एनी है ते बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहनता है इन फेक्सपीरियंस रहनता है इन फेक्ट जो दो सी एंटर कर दिया मैं सुभे भी अपना एक्सपीरियंस शियर कर रहें सी टीचर्ज देनाल कि सानु देखकी स्माइल आएंज फेर बहुत अच्छा एक्सपीरियंस अनु होड़ा आफ्टर देमेरा नाम कीर्थी विज्जन है जिमें के तुसी देख रह बहुत अच्छा लोगे सोचने कि आज आट नु बजे तक सवांगे सानु बटे होंदा है कि नहीं कि अपने सेंटर देख जाए क्योंकि सादी बॉडी इधा बहुत मतलब बॉडी चट के उस तो बिना माइंड सोल ते जड़ा काम होंदाना थे वह इन परफेक्ट है मतलब तुसी सोच भी नहीं सकते कि लाइफ दाइक मतलब मैंगलों 180 डिग्री दी रोटेशन है लाइफ देन ना नाम तो शोर है आट ओफ लिविंग कि जीव अब देखो जीवन कट ना इख जीवन जीना कुछ लोग जीवन कट रहे ने असी लोग जीवन नो जी रहे हैं कि मैं आट ओफ लिविंग सी खांदा है ता मतलब मैं अपने जो भी हो रहे देख रहे ने सुन रहे नो रिक्वेस्ट करूंगी कि लाइफ देविच इकवर जरूर एनों एक्स्पिरियंस करो तुसी आप महसूस करोंगे कि सच्ची जिन्दी जीन दी कला जेडी है ओ आज तो पह कि में बढ़े जानता है और जिन्दगी नों कि में जीया जानता है कर देवी बहुत कहने हुं देजी के वित्यान ना काम करना कि में एक किसे नहीं दसे का सो आट ओफ लिविंग जॉइन करन तो बाद ए सारीयां चीज़ां समझ आई हैं भी हुमन वैलिउस दी की महतता हु कि में इकले जानता है या आट ओफ लिविंग देविच आके ही पता लगदा नहीं आम तोर थे था जिन्दगी देविच लोग उल्जदे रहां देने सामन शर्म है और मैं एज ए प्रफेशनल टीचर और जिम ट्रेनर है ता एक कूर्स में दू मीन ने पहले ही जॉइन कीता जीगा पहले इस बारे पता नहीं पर जिमें ही जॉइन कीता ओधा मेरी काम करन दा फोकस मेरी कंसेट्रेशन बहुँ जादा बात गी यानिकि पहले बहुत अग्रेशिव यानिके एंग्री में ने कहां दें लिए बहुत गुस्चे आड़ा बंदा पर जिद्धा ही ए चीज नो मैं कीता मेरा गुस्वा बिल्काम करन दा त्यान करन दा किसे भी चीज नो फोकस कंसेट्रेशन बहुँ जादा बात गी तो होन में ने तू आल वन टाइम फिस सुन दिये बारां सुर पे और एप प्रोग्राम में इदिश फुदरशन करिया सुखाई जन्दी है और तो कई प्रोग्राम तो सुने ओने कि कोई बॉडिते कम करता है कोई सॉल ते कम करता है एजड़ी आर्ट ओफ लिविंग संस्था है शीरी शीरी रवी जिदगी इच खुशियां रहन दिया ने और जेड़े जुड़े ने अपगा सकते हैं कि मैं काम मंगदा नी मैं जादा मंगदा नी ओ काम देन दा नी ओने तो एक जेड़ा भी इनूं अन्वब करते हैं जुड़ जान दा है फिर वो दूर दूर जानी सकता और फिजिकली और मेंटली वो बंदा फिट रहांदा है और अगर तुसी हैपी लाइफ जीना चांद देओ जीवन नू एक कला दी तरह जीना चांद देओ तो जरूर आट ओफ लेविंग नू जोईन करो मेरी रिक्वेस्ट भी है और सुजाब भी है जागुरते